हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार Sona's Cooking Channel पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ महाराष्ट्रियन स्पेशल भरे हुए turai ki sabji। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। मैंने यहाँ पर इस बाउल की मेजरमेंट से मूंगफली ली है और उस मूंगफली को हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। एक बार हमारी मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो जाए तब हम इसके छिलके निकाल कर इसकी मिक्सर में पेस्ट बना लेंगे। मूंगफली की पेस्ट बनाते समय हमें यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया का भी इस्तेमाल करना है। तो जैसे कि आप देख रहे हो, मैंने यहाँ पर पेस्ट बना ली है। अब यहाँ, यहाँ पर एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करेंगे, आधा छोटा चम्मच नमक का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पर एक बड़ी चम्मच लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे थोड़ा सा स्टिकी बनाने के लिए आप ऑयल या पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। पानी ज़्यादा नहीं डालना है। यहाँ पर मैंने तकरीबन दो टेबलस्पून पानी का इस्तेमाल किया है। पानी थोड़ा सा कम पड़ गया तो फिर से एक बार मैं यहाँ पर और थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, तकरीबन एक टेबलस्पून। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमारा मसाला तुरई में भरने के लिए बनकर तैयार हो चुका है। तुरई को मैंने इस तरह से कट कर लिया है। तुरई को मैंने ऊपर से पील कर उसे इस तरह से कट करके बीच में से चार भाग बना लिए हैं। अब हम तुरई में मसाला डालते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हो, तुरई को हम इस तरह से ओपन करेंगे और उसमें मसाला भर देंगे। दोस्तों, ये जो तुरई है ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसमें डाइटरी फाइबर रहते हैं, ये ज़्यादातर ज़्यादा वाटर कंटेंट इसमें ज़्यादा रहता है, विटामिन ए सी रिच होता है, आयरन, मैग्नीशियम ये सभी होता है इसमें। यहाँ पर हमारे आई विजन को भी ये एनहांस करता है और हमारे बॉडी के डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करता है। ये वेट लॉस के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों। तो जैसे कि आप देख रहे हो, हमने यहाँ पर तुरई में मसाला भर लिया है। तो इसी तरह से हम रिमेनिंग तुरई में भी मसाला भर देंगे। तो चलिए अब तड़के की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है। एक बार हमारी कढ़ाई गर्म हो जाए तब हम इसमें तकरीबन दो से तीन टेबलस्पून ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। एक बार हमारा ऑयल गर्म हो जाए तब सबसे पहले हम इसमें राई डाल देंगे। एक बार राई चटकने लगे तब हम इसमें जीरा डाल देंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हो, मैंने यहाँ पर एक आधी छोटी चम्मच राई और जीरा का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर मैंने तकरीबन सेवन टू एट करी पत्ता का इस्तेमाल किया है। One tablespoon ginger garlic paste मैंने यहाँ पर डाल दी है। अब हम इन सभी को सौते कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर दो प्याज को बारीक तरीके से कट कर लिया है। तो अब हम प्याज को डाल देंगे और इसे सौते कर लेंगे। एक बार ये फ्राई हो जाए तब हम यहाँ पर एक टमाटर का इस्तेमाल करेंगे, जिसे को मैंने बारीक तरीके से कट कर लिया है।
अब ये दोनों फ्राई होने के बाद हम यहाँ पर हरा धनिया भी काट कर डाल देंगे। यहाँ पर मैंने तकरीबन दो टेबलस्पून हरा धनिया काट कर डाल दिया है, जैसे कि आप देख रहे हो। इन सभी को इस तरह से कट करने से हमारा जो मसाला है और जो गाढ़ी ग्रेवी बनेगी वो बहुत ही टेस्टी बनेगी, तो इसीलिए मैंने इन सभी को इस तरह से कट कर लिया है दोस्तों। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। ऑलरेडी हमने मसाले में वो डाल दिया है, तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। अब हम इन सभी को मिक्स करेंगे और इसे फ्राई करेंगे जब तक ये तेल ना छोड़ने लगे। तो यहाँ पर हमारा मसाला तेल छोड़ने लगा है। तो अब हम इसमें जो तुरी हमने सभी तुरी में जो मसाला भर के रखा था वो तुरी हम यहाँ पर एक एक करके ऐड करते हैं दोस्तों। एक बार ये तुरी हम यहाँ पर ऐड कर दें तो इन सभी को हम एक बार मिक्स करेंगे ताकि जो मसाला है और हल्का ही से हमें यहाँ पर मिक्स करना है ताकि मसाला जो है वो बाहर ना आए। जैसे कि आप देख रहे हो मैंने हल्का ही से यहाँ पर इन सभी को हमारे जो तड़के के मसाले के साथ मिक्स कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर वन फोर्थ ग्लास पानी का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर पानी डाल देने के बाद हम इसे हल्का इसे मिक्स करेंगे ताकि जो मसाला हमने तुरई में डाला है वो कहीं बाहर ना आ जाए। तो जैसे कि आप देख रहे हो मैंने यहाँ पर हिला लिया है। और दोस्तों मैंने यहाँ पर और आधे ग्लास पानी का इस्तेमाल किया है क्योंकि पानी यहाँ पे थोड़ा सा कम पड़ गया था तुरी को कुक होने के लिए, तो इसीलिए मैंने पानी डाल दिया है। अब हम यहाँ पर प्लेट ढक देंगे और तुरी को कुक करने के लिए छोड़ देंगे। चलिए एक बार देख लेते हैं हमारी तुरी यहाँ पर पक गई है क्या नहीं अभी तक। तो यहाँ पर मैंने प्लेट को निकाल दिया है। अब हम देखेंगे इसे हिलाकर तुरी को। यहाँ पर ये जो मसाला है वो नीचे चिपक जाता है, तो इसीलिए आप इंस्टेंटली इसे देखते रहना है और इसे हिलाते रहना है। तो जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर हमारी तुरी नहीं पकी है, तो फिर से प्लेट ढक देंगे और आफ्टर फाइव मिनट्स हम फिर से यहाँ पर देखेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर तुरी का मसाला और जो ग्रेवी है वो भी अच्छे से बन चुकी है और जो तुरी है वो भी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं दोस्तों। इसे आप रोटी या चपाती के साथ भी खा सकते हो। तो दोस्तों आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताना और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, साथ में लाइक, COMMENT और शेयर भी कर देना। ऐसी ही न्यू वीडियोस के लिए Sona's Cooking channel को देखते रहना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय।